नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में चुनाव के नाम पे मजाक हुआ। जनता जिसे चुनना चाहती थी उसको बैन कर दिया गया, जिसे नहीं चुनना चाहती थी आर्मी ने उसे विजेता बना दिया। लोग सड़कों पे हैं, हंगामा हो रहा है। डेमोक्रेसी की मौत कैसे होती है चुनाव के जरिए, इसका जीता जागता उदाहरण पाकिस्तान बन गया है। दुनिया की तमाम एजेंसियां, बहुत सारे देश इस चुनाव के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन कतई नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि ये चुनाव से पाकिस्तान क्या खोया, क्या पाया, और हिंदुस्तान के ऊपर इस चुनाव का क्या असर होगा। नया प्रधानमंत्री कौन होगा, उस प्रधानमंत्री का भारत से किस तरह का रिश्ता होगा, रिश्ते हमारे सुधरेंगे या प्रधानमंत्री मोदी इसी तरीके से कहते रहेंगे कि guns and talks can not talk together. तो ये सारी चीजें समझने और समझाने के लिए हमारे साथ मेजर जनरल SP Sinha साहब हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। चुनाव तो हो गए, क्या इसे चुनाव कहेंगे या मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी कहेंगे?
ये प्रजातंत्र के साथ बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण व्यवहार हुआ है। अब मैं एक शब्द मेरे मुंह में आया लेकिन मैं बोलूँगा नहीं, मेरा ख्याल मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी करके मैं चुप हो जाऊँगा।
राइट,
मर्यादा चीज़ होती है कुछ। इस तरह का मजाक उड़ाना प्रजातंत्र का, ये पाकिस्तान में ही संभव है। कहा जाता था कि ये दो सौ छियासठ सीट है कहा जाए है ना पाकिस्तान असेंबली में। पीटीआई को, मतलब इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स, पीटीआई को तो कानूनी तरीके से बैन कर दिए थे, पीटीआई का एग्जिस्टेंस खत्म कर दिया।
बैन कर दिया,
तो उनको लगा कि भाई जब पीटीआई रहेगा नहीं टुगेदर, फाइट नहीं करेगा किसी सिंबल पे, तो क्या है। तो Imran Khan ने चला कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स खड़ा कर दिया, that you can not stop, supported by PTI, वो को उसको रोक नहीं सकता। तो पीटीआई 95 सीट्स पे जीत रही थी और पीएमएलएल Nawaz Sharif 64 और बिलावल 50, टोटल 209। उसके बाद भी उस सीट में कुछ परिवर्तन आए हैं, तो लास्ट कल का ये रिपोर्ट था। सवाल ये पैदा होता है मेरिट इज द केस में ये लोग क्या किया, Nawaz Sharif बोलता है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हम हैं, मतलब 64 लार्जेस्ट पार्टी, इंडिपेंडेंट तो पार्टी नहीं है, वो तो अब अलग अलग भी खड़े, तो टेक्निकली लीगली ही is right कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है तो मुझे प्रधानमंत्री बनाओ।
अलग अलग हैं, राइट,
बट इसमें भी खेल क्या हुआ है, Pakistan army ने फॉर्म 45 जो आधार होता है इलेक्शन रिजल्ट अनाउंस करने का, उसको बदल दिया। Imran Khan के नाम पे है, चला गया Nawaz Sharif के नाम पे। इतनी दादागिरी।
इतना सिस्टम का मजाक मुझे समझ में नहीं आता कि पाकिस्तान ये प्रजातंत्र क्यों अपने आप को डिक्लेयर करता है।
देखिए, बेसिकली पाकिस्तान में कभी प्रजातंत्र था ही नहीं।
तो डिक, तो डिक्लेयर कर दो डिक्टेटरशिप,
आर्मी भाई, आर्मी आर्मी ही काम करती है, आर्मी ही जो है सब कुछ करता है।
तो डिक्लेयर कर दो डिक्टेटरशिप। सद्दाम हुसैन था ना, कर दो डिक्टेटरशिप,
तो अब ये बताइए कि Nawaz Sharif और इमरान के बीच जो है ये जो जद्दोजहद चल रहा है वो तो जेल के अंदर है, तो इसका मतलब है Nawaz Sharif जो है वो प्रधानमंत्री बनेंगे।
बनेंगे।
अब ये बताइए कि हमारे लिए, हिंदुस्तान के लिए इमरान बेहतर था या Nawaz Sharif?
इसके दो बिंदु हैं। यदि एथिक्स की बात करो तो जो Imran Khan साथ हुआ वो गलत हुआ, लेकिन राष्ट्रहित उससे बड़ा है। हमारे हित में है Nawaz Sharif का बनना प्रधानमंत्री। उसके कारण बताता हूं कि मोदी जी और Nawaz Sharif के में जो रिश्ता है, जो वेव फ्रिक्वेंसी है, वो मिलती है। पहला, 2015 में प्रोटोकॉल तोड़ के अचानक उनकी माँ से मिलने गए, Nawaz Sharif की माँ से मिलने गए। यहाँ हिंदुस्तान में कितना बवाल हुआ था ये आपको पता ही है। उनकी माँ के देहांत के बाद मोदी जी ने चिट्ठी लिखा था, मियाँ साहब बहुत दुख हुआ सुन के, personal letter to Nawaz Sharif. देखो, सभी में अच्छाई होती है, सब में बुराई होता है। सवाल ये पैदा होती है कि रैपो कैसे बढ़ता है, बन बनता है, रिश्ता कैसे डेवलप होता है, एक दूसरे के लाइकिंग कैसे डेवलप होती है, इन व्यवहार के कारण। मोदी जी की कितनी निंदा हुई थी, बिना बुलाए चले गए, बिना बुलाए चले गए, नवाज बिरयानी खाने चले गए, सब बकवास।
बिरयानी खाने चले गए।
इनको कूटनीति का कख ग नहीं पता इन लोगों को जो बकवास करते हैं। मास्टर स्ट्रोक था, लेकिन नहीं फ्रूटिफाई किया, कोई हो नहीं सकता। Pakistan army के सोच में कोई बदलाव नहीं होगा, ये सब तो पपेट है। उसके बाद तो Nawaz Sharif हमारे राष्ट्रहित में है, उसका प्रधानमंत्री बनना। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न जो है, आठ बिंदु हैं, उस पर Nawaz Sharif कुछ भी सोचे, पाकिस्तान की आर्मी, आर्मी चीफ क्या सोचता है वो महत्वपूर्ण है।
अब ये आर्मी तो अब क्या करेगा आर्मी? आर्मी को तो लोग दौड़ा रहे हैं, वहां वीडियो आ रहे हैं, आर्मी वाले को ही खदेड़ दे रहे हैं लोग।
होगा। देखो, इंदिरा गांधी कैसे बाबू जयप्रकाश नारायण ने गद्दी से उठा के फेंक दिया। जब जन क्रांति होती है तो उस तूफान को नहीं कोई सामना कर सकता। जब मैरी एंटोनेट को उठा के फेंका था ना, जब उसने कहा था अपने मिनिस्टर को कि ये विद्रोह क्यों कर रहे हैं, तो मैडम इन योर एक्सेलेंसी इनके पास ब्रेड नहीं है, तो कहा था if they don't have bread let them eat cake. एक राजा एक रानी को ये भी नहीं पता है कि केक कॉस्टली है और ब्रेड सस्ता है, और ब्रेड नहीं है खाने के लिए तो केक कहाँ से खाएगा आदमी। तो एक राजा रानी इतना अनभिज्ञ हो जाए वास्तविकता वास्तविकता से, तो
तो पाकिस्तानी आर्मी चीफ अनभिज्ञ है।
अनभिज्ञ है, नहीं जानता है वो सब कुछ। सवाल है सर्वाइवल का। Imran Khan यदि प्रधानमंत्री बनता तो वो ऐसे ऐसे कानून ले आता जिसको आर्मी चीफ कैसे आप उसको अपोज करोगे, उसका सामना करो।
Imran Khan तो पहले से ही उसकी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि भाई आप जो है किसी काम के लिए इतना पैसा आर्मी रखने की क्या आवश्यकता है, हमारा हमारी कोई जरूरत ही नहीं है।
करेक्ट, एकदम। अरे भाई, ऐसे भी Pakistan army ने क्या भला कर दिया पाकिस्तान का? एक जंग जीता, जितवाया पाकिस्तान के लिए? नहीं। बेइज्जती करवाया? हाँ। एनजीओ चलाता है, चिकन बेचता है, मुर्गा बेचता है, रियल एस्टेट में डील करता है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ्स लोग लंदन में, वॉशिंगटन में, पता नहीं कहाँ कहाँ कोठी खरीदते हैं। पाँच रुपए सौ रुपए का प्लॉट खरीदा, दो, दो लाख में बेच दिया। ये तो बस एक ही कम्युनिटी एक ग्रुप है जो ऐश करती है पाकिस्तान में, वो आर्मी है। तो ये समझते हुए भी कि Nawaz Sharif बेटर बेट है हमारे लिए, उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि आठ बिंदु जो मैं बोलने जा रहा हूं इसमें Pakistan army का स्टैंड बहुत क्लियर है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता। तो जब आठ आठ मुद्दा है कि Pakistan army का जम्मू एंड कश्मीर पे स्टैंड क्या है, बोलता विवादित क्षेत्र है।
क्या क्या वो मुद्दे हैं जिस जो हाँ
क्या का विवादित भाई? महाराजा हरि सिंह ने ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में ये हमको पूरा प्रॉपर्टी हमको दिया, अनकंडीशनली मर्ज किया हमारे साथ, ये तो हमारा है। आपके पास कोई प्लॉट है नोएडा में और आप मुझे बेच देते हो, मैं म्यूटेशन रजिस्ट्रेशन करवा लेता हूं, उस पर आपका क्या हक है? किसी का और का हक है? नत्था सिंह, बंता सिंह, संता सिंह, किसी का है?
किसी का नहीं है।
आपका भी हक नहीं है, आपने बेच दिया मुझे। तो महाराजा महाराजा हरि सिंह ने तो हिंदुस्तान को दे दिया।
लेकिन ये तो आर्गुमेंट वो देते हैं कि जब तक वो कश्मीर को विवादित और पाकिस्तान में मिलाना है आज कभी ना कभी, ये बताएंगे नहीं तो ये तो जस्टिफिकेशन नहीं होगा आर्मी रखने का ही।
सुनो ना, तो मैं ये कह रहा हूं कि पहला पॉइंट जम्मू एंड कश्मीर पे उनका क्या स्टैंड आर्मी चीफ का और क्या होगा। दूसरा, आर्टिकल 370 पे क्या स्टैंड है, क्या स्टैंड बदलेंगे। तीसरा, जो स्टेट एक्टर्स में नॉन स्टेट एक्टर में हाथ धो लेते हैं, कारगिल वार में बोल दिए नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, ये हमारे नहीं हैं, जबकि पाकिस्तान के सोल्जर्स थे। और ये कितना गंदा देश है, अपने मतलब सोल्जर्स का बॉडी का सम्मान नहीं किया, बॉडी लेने से मना कर दिया।
वैसे मोदी सरकार जब से आई है तब से ये शब्द सुनाई नहीं दिया पाकिस्तान की तरफ से कि नॉन स्टेट एक्टर ने किया है।
तो ये तो उसके बाद चौथी चीज, सपोर्ट लश्कर तौबा को, हिजबुल मुजाहिदीन को, जैश ए मोहम्मद को। मुजफ्फराबाद, बंशेरा, कोटली मुजफ्फराबाद में इनकी जो आतंकवाद की ट्रेनिंग सेंटर चलती है, उसको क्या डिसबैंड करेंगे? नहीं करेंगे। आतंकवाद जो हिंदुस्तान में एक्सपोर्ट किया जाता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं, अभी भी कश्मीर में हो रहा है। इनके ओजीडब्ल्यू है, अंडरग्राउंड वर्कर्स हैं, इनके स्लीपर सेल्स हैं, क्या वो वाइंड अप होगा? नहीं होगा। स्पाइनेज ये करते हैं, हनी ट्रैप करते हैं, पैसा देते हैं, ये सब करते हैं, इसमें कोई परिवर्तन? सेना के लोअर रैंक को ट्रैप करते हैं, इसमें कोई परिवर्तन होगा? नहीं। आईएसआई एजेंट्स बढ़ाने की संख्या में कोई कमी होगी? नहीं। उसके बाद सपोर्ट, खालिस्तान को सपोर्ट देने में, उसमें कोई सोच में परिवर्तन होगा? नहीं। जब आठों पॉइंट में कुछ होगा नहीं तो मेरी तरफ से कबूतर बन जाए, चूहा बन जाए, कोई बन जाए प्रधानमंत्री, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हमें हमारे मन में द्वेष यही रहेगा कि पाकिस्तान से दूरी बना के रखो। We have to nothing to do with Pakistan.
और जो लोग कहते हैं, Nawaz Sharif यदि कहेगा कि नहीं हमको मित्रता का एक मौका दीजिए, हम वाजपेयी जी की तरह दूसरी गलती नहीं करेंगे, वो हृदय सम्राट थे, उन्होंने लाहौर बस डिप्लोमेसी किया था।
तो प्रधानमंत्री मोदी प्रैक्टिकल पॉलिटिशियन है, प्रैग्मेटिक है।
एकदम P P P practice practising a practical politician, P P P P P P है,
तो ये तो आपने जो आठ पॉइंट बिंदु बताए हैं, जब तक ये खत्म नहीं होगा तब तक तो हिंदुस्तान के साथ रिश्ते सुधरेंगे भी नहीं।
कभी नहीं सुधरेगा। मुझसे एक एफिडेविट ले लो मनीष, कभी नहीं सुधरेगा। मैं फिर बहुत ब्लंट से बहुत टफ स्टेटमेंट देने जा रहा हूं। हिंदू भारतवर्ष और पाकिस्तान की समस्या का एक ही सोल्यूशन है, पाकिस्तान की मौत।
उसको जो है बिल्कुल बाल्कनाइज कर देने का है,
दूसरा, पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े कर दो, खाली पंजाब छोड़ के बाकी सब, और भी पंजाब अपने पंजाब में मिला लो, फिनिश्ड, और कोई सोल्यूशन नहीं है। धरती से ये ये टेरिटरी का पाकिस्तान नाम होना, इसको विलय कर देने की जरूरत है। एक देवानंद का पिक्चर था ना, <laughs> गाइड, नहीं गाइड था या कोई दूसरा पिक्चर था, ये धुएं में उड़ाता चला दिया, वही उड़ा दो, धुएं में उड़ा दो,
धुआं में उड़ा देने। उसके अलावा कोई
कोई दिक्कत नहीं। क्योंकि देखो सांप को ट्रस्ट नहीं कर सकते मनीष। अपना इमेज को दाव पे लगा के मोदी जी गए उसके घर माँ को रिस्पेक्ट देने, क्या मिला हमें, क्या मिला?
पुलवामा, उड़ी,
पुलवामा और एयरफोर्स पठानकोट बेस पे अटैक सात दिन के अंदर। तो भाई कितनी बार चाणक्य क्या बोलते हैं, काट की हांडी दोबारा नहीं चढ़नी चाहिए। यहाँ तो दोबारा क्या वो उन्नीस सौ सैंतालीस से अभी तक चढ़ती आ रही है। लेकिन दुख इस बात का था, इसके बावजूद यहाँ के कुछ गंदे जो कीड़े लोग हैं, देशद्रोही हैं, वो जाके पाकिस्तान में होते हैं।
लेकिन ये आपको नहीं लगता, बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई पाकिस्तान में अगर एनआरकी, वो एनआरकी की तरफ जा रहा है पाकिस्तान, जिस तरह से लोग सड़कों पे हैं,
जा होगा। देखो मनीष, अधर्म का, अधर्म की एक सीमा होती है, उसका अंत होगा।
तो सीमा लांग चुका है पाकिस्तान,
पाकिस्तान लांग चुका है, पाप का घड़ा भर चुका है, ओवरफ्लो हो रहा है। ओवरफ्लो होगा तो बाढ़ आएगी, बाढ़ आएगी तो लोग डूबेंगे उसमें, देश भी डूबेगा। वही हो रहा है पाकिस्तान में। लोग, लोग समझ गए हैं, आज आर्मी को ठोक रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं। मैं तो दस साल से बोल रहा हूं कि जनता जनार्दन रोड पे आती क्यों नहीं है
अब आ गई है,
भाई? तुमको पाकिस्तान ने क्या, मैं एक अपना बोलो, क्या दिया Pakistan army ने तुम्हें, क्या भला किया है?
कुछ नहीं लूटा है सिर्फ।
बस एक, एक भला कर दो तो मैं मान जाऊंगा कि Pakistan army is very good. एक भला कर दो जनता जनार्दन, तुम्हारा ब्रेड, ब्रेड छीन लिया, हक छीन लिया, तुम्हारा सम्मान छीन लिया, तुम, तुम, तुम्हारे देश की जो छवि है वो खराब कर दिया, तुम्हारा प्रधानमंत्री सब जाके कटोरा भीख मांगता है, तुम्हारे देश का इज्जत क्या रहा है और किस लिए? ये आर्मी की वजह से। इसको भगाओ। तुम प्रधानमंत्री Nawaz Sharif को चाहिए कि भारत मोदी जी को कहे कि हम आप ही के आर्मी के अम्ब्रेला के नीचे काम करेंगे। My army chief will report to Indian army chief, finished. Command structure में बदलाव लाओ। हम फॉरेन, जैसे आर्मी बोलती है ना, फॉरेन अफेयर्स और डिफेंस हम देखेंगे, पॉलिटिशियन चाहे कोई हो, ये दो चीज हम देखेंगे।
तो ये पाकिस्तान बहुत ही कमजोर हो जाएगा, तो ये दिन भी देखने को मिल सकता है।
मिलेगा, एनीथिंग इज पॉसिबल, कोई अनहोनी हो सकती है, ये प्रभु का नियम है, कुछ भी हो सकता है। मैं तो उस दिन का इंतजार करूंगा और ऊपर भी होगा भगवान, भगवान के पास, तो वहां से मुस्कुरा के तुमको व्हाट्सएप कॉल करूंगा, देखा मनीष हो गया ना काम। <laughs>
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने पाकिस्तान में जो फर्जी चुनाव हुआ उसके रेमिफिकेशंस के बारे में आपने बताया। अगर आपका ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।